जय श्री राधे। मित्रों, बंधुओं, आज मैं आप सबको कुंडली क्या है इस विषय में साधारण जानकारी देने की चेष्टा कर रहा हूं। कुंडली या जन्मपत्री, जन्मांग चक्र, जन्माक्षर, टिप्पणी, टिप्पण, कुछ भी कहा जाए, कुंडली में आपके पूर्व जन्म के कर्म जो आप करके आए हुए हैं, ग्रहों के माध्यम से वह इंगित किया जाता है। ऐसा नहीं कि हम पूर्व जन्म आपका जाकर के देखते हैं, जब आप पैदा होते हैं, जब उत्पन्न होते हैं, तो उस समय के ग्रह स्थितियों को हम चक्र में, जन्मांग चक्र में भरते हैं। और जन्मांग चक्र में आप किस लग्न में पैदा हुए हैं इसका हम ध्यान रखते हैं। इसलिए पहले भारतीय कुंडली में पहले लग्न का मान देखा जाता है कि लग्न कौन सा लग्न का उदय हो रहा है, और जिस लग्न का उदय हो रहा है, लग्न को जानने के लिए एक साधारण सा नियम है कि सूर्योदय के समय जिस राशि में सूर्य रहता है, पहला लग्न उसी का होता है। सभी को मालूम है, जनरल तो मालूम ही है कि पृथ्वी हमारी एक डिग्री चार मिनट में क्रॉस करती है। उस समय लगभग इस प्रकार से हम देखेंगे कि हमारी पृथ्वी, संपूर्ण पृथ्वी का परिभ्रमण और सूर्य की परिक्रमा उसकी धुरी पर 360 डिग्री का 24 घंटे के अंदर अंदर कर लेती है। उस समय किस लग्न में हम पैदा हुए हैं यह जानने के लिए हमें पंचांग देखना पड़ता है, या अगर नहीं समझ में आए तो हमारी एक ऐप है Vedic Rishi का कुंडली, उस ऐप में आप अपना जन्म डेट, तारीख, महीना, सन और साथ में समय, कितने बज के कितने मिनट, दिन या रात, किस स्थान पे आप पैदा हुए हैं, ये डाल करके आप आराम से अपनी जन्मांग चक्र बना के देख सकते हैं। जन्मांग चक्र में एक अति महत्वपूर्ण भाग है जिसका नाम है लग्न। दूसरा महत्वपूर्ण भाग है चंद्रमा। तीसरा महत्वपूर्ण भाग है सूर्य। जबकि सूर्य सर्वश्रेष्ठ है, परंतु सूर्य को तीसरे स्थान पर रखा गया है।
क्योंकि कहा भी जाता है मन के हारे हार है, मन के जीते जीत। तो ध्यान रखें कि जितने भी अब हम कुंडली जब निर्माण करते हैं तो इसमें समझ ध्यान रखना है कि कुंडली में पंचांग का सबसे मुख्य रोल होता है, सबसे मुख्य अहम भूमिका होती है पंचांग। पंचांग का मतलब जिसके पांच अंग हो, तिथि, वार, नक्षत्र, योग और करण। ये योग, करण और नक्षत्र, नक्षत्र स्वतंत्र है, परंतु तिथि, यह वार, वार को भी स्वतंत्र माना गया है, परंतु योग, करण और तिथि यह सूर्य और चंद्रमा से ही बनते हैं। क्योंकि कहा भी जाता है सूर्य और चंद्रमा के ये पुत्र हैं तिथि, बच्चे हैं। तो इस प्रकार से हमें जब भी जनपात जनपत्री बनाएं या जनपत्री बनवाएं तो हमें तिथि का फल, वार का फल, करण का फल, योग का फल और नक्षत्र का फल और नक्षत्र के किस चरण में हम पैदा हुए हैं उसका फल हमें जरूर जानना चाहिए, क्योंकि यही जीवन को आपको सही ऊंचाइयों पे ले जाने वाले हैं। आपको पता चलेगा कि आप कितना ग्रोथ करेंगे। पहले जो भी ज्योतिषी हुआ करते थे वह पंचांग पे विशेष ध्यान रखते थे। अभी हम पंचांग पे विशेष न ध्यान देते हुए केवल मात्र योग क्या बना है, कौन सी दशा अंतर्दशा चल रही है, गोचर कौन कर रहा है, इतना ही देखने की चेष्टा करते हैं। जबकि संपूर्ण फलों में कम और ज्यादा करने की सामर्थ्य केवल पंचांग के पास है। इसलिए पंचांग को भूलना नहीं चाहिए, पंचांग को अवश्य देखना चाहिए और कुंडली से आप अपना संपूर्ण स्वरूप जान सकते हैं। जैसे लग्न से आप जान सकते हैं कि हमारी हाइट क्या है, हम किस वर्ण के होंगे, और हमारा मन से, चंद्रमा से हम जान सकते हैं कि हमारा नैसर्गिक मन कैसा है। सूर्य से हम जान सकते हैं कि हमारे पिता के साथ या हमारी आत्मा के साथ हमारे इस शरीर का संबंध क्या है। इसी प्रकार से मंगल, बुध, गुरु, शुक्र और शनि, इन सभी से क्या-क्या जानना है यह आप जैसे जैसे क्रमशः देखते रहेंगे। हम प्रयत्न करेंगे कि अगले वीडियो में हम सभी ग्रहों के विषय में एक लाएं कि किनसे क्या जाना जा सकता है।
और अच्छी जानकारी प्राप्त हो। तो बस केवल इतना ही जानना है कि कुंडली बनने के बाद आप अपने संपूर्ण जीवन को जानने की सामर्थ्य रखते हैं, अगर जानना चाहें तो। ध्यान रखें कि ज्योतिष में कोई औषधि नहीं है, औषधि के लिए आयुर्वेद में जाना पड़ेगा, पर ज्योतिष में केवल कहा गया है कि आपके अपने दिमाग में उस विचार को डालने जिस विचार के द्वारा आप सदैव पतन में जा रहे हैं, या आप उस विचार को उन्नति की तरफ ले जाएं और बूस्ट करें जिस विचार को प्राप्त करने के बाद आप दिन दुनी रात चौगुनी वृद्धि को प्राप्त कर रहे हैं। तो ये विचार ही है। ज्योतिष में कुंडली के माध्यम से हम एक विचार को प्रेषित करते हैं और समझाते हैं कि आप ये बदलो, अपने मन में एक बात बात डाल दोगे, रोज पढ़ते जाओगे पढ़ते जाओगे, एक दिन आप योग्य हो जाओ। हर जातक कोई जन्मजात योग्य बन करके या कलाकार बन करके या शिक्षक बन करके नहीं पैदा हुआ है, कोई इंजीनियर बन के नहीं पैदा हुआ है। यहाँ आने के बाद ही मेहनत करने पर, संघर्ष करने पर वह उस योग्यता को प्राप्त करते हैं और अच्छे से अच्छी वस्तुओं का निर्माण करते हैं। ये इसी का मूल का नाम है कुंडली। और कहते हैं कि पंडित जी कुंडली देखिए, तो इतना साधारण भी नहीं है कि पता चला कि कुंडली लिया और 10 मिनट में उत्तर दे दिया। अगर 10 मिनट में उत्तर देना तो 10 मिनट में क्या क्या देख सकते हैं। हाँ ठीक है कि इस समय बहुत से ऐप मार्केट में है, सॉफ्टवेयर है कि हमें पहले सवाल नहीं लगाना है, फटाक से हमने देखा, तुरंत कुंडली उठाया, हमने देखा कि कहाँ पे क्या क्या कमजोर है, क्या क्या है, और उसके हिसाब से उसको सामने वाले को फलादेश दिया। परंतु ध्यान रखें कि उसकी ऊंचाई या उसका पतन उसका पंचांग ही मूल है। इसलिए जन्मपत्री में पंचांग को महत्व दें और आगे बढ़ें। अगर पंचांग के विषय में आपको जानकारी नहीं है तो प्रयत्न करें कि जैसे मानसागरी है, जातकाभरण है, जातकालंकार है, इन सब ग्रंथों में पंचांग की अच्छे ढंग से जानकारी दी गई है। इनको अध्ययन करके पंचांग के विषय में पहले जानें, उसके बाद आप जो भी जानना चाहेंगे वो जान सकते हैं। जय श्री राधे।